हम पहुँच गए हैं बैंगलूरू करनाटका, जहां हम मिले एक कॉमन मैन से, जिन्होंने अपने हाड़ वर्क से कुछ ऐसा अनकॉमन हासिल किया, जिसे अक्सर लोग किस्मत की देन समझते हैं, पर ये था उनकी महनत का नतीज़ा। जी हां, ये करोडों की रूल्स रॉइस। अब आप पूझेंगे कि रमेश बाबू करते क्या हैं। जी बैंगलोर आओ, तो इनसे बाल कटवालो। रमेश बाबू के पास सिर्फ रोल्स रॉइस ही नहीं, बलकि 378 से भी ज़्यादा गाडियां हैं, जिन में से 120 लग्शिरी कार्ज हैं। अच्चुली सलोन बिजनस के अलावा, रमेश बाबू कार रेंटल बिजनस भी रन करते हैं। और वो कौन-कौन सी गाड़ियां रेंट पे देते हैं, आईए जरा उनी से जान लेते हैं। Mercedes, BMW, Audi, Jaguar, Rolls-Royce, हर ब्रैंड की गाड़ी मेरे पास है। आप इस गलत फैमी में मत रहिएगा कि ये सब चीजें उन्हें विरासत में मिली हैं। ये सब इनके खून-पसीने की कमाई है। मैंने 14 साल की उम्र से ही काम करना शुरू कर दिया था। सुबह उटकर मैं लोगों के घर में दूद सप्लाई करता था, न्यूस पेपर सप्लाई करता था। और दूद और न्यूस पेपर सप्लाई करने के काम से मैं महिने के 100 रुपे कमा लेता था। पिता जी के salon business को उनके गुजर जाने के बाद चाचा रन करते थे पर रमेश जी कुछ बड़ा करना चाते थे और 18 साल की उम्र में ही उन्होंने salon business की जिम्मेदारी अपने कंदों पर ले लिए मेरी दुकान पे इतने customers आ जाते थे कि कभी-कभी hair cutting के लिए मैं सुबा चे बज़े से रात के दो बज़े तक काम करता था और कई बार तो अगली सुबह तक अच्छली रमेश बाबू सिर्फ सेलाओ बिजनस से साटिस्फाइड नहीं थी उन्हें कुछ करना था और बहुत आगे बढ़ना था और आगे बढ़ना है तो महनत के साथ साथ सोच और शौक भी बड़े रखने होंगे इसलिए 1993 में उन्होंने परसनल यूज के लिए पहली कार मारूती ओमनी लोन पे खरी दी पर उसमें भी एक ट्विस्ट आ गया उनकी मम्मी नंदनी आंटी के यहां काम करती थी और उन्हीं नंदनी आंटी के एक सजेशन ने उनकी जिन्दगी का रुख बदल दिया और एक आम आदमी निकल पड़ा उस बुलंदी को छूने जिसका उसने सिर्फ एक सपना देखा था मेरी आंटी ने मुझे एक आइडिया दिया कि मैं अपनी कार रेंड पे क्यों नहीं देता और मैंने ये बिसनिस शुरू कर दिया जब रमेश ने बिसनिस शुरू किया उस वक्ट ड्राइवर्स नहीं मिला करते थे वो खुद गाड़ी चलाता था और धीरे धीरे उसने बिसनिस बढ़ाया और साड़े तीन करोड की कार में किंग रोल्स रॉइस खरीदने का खयाल कब आया आपको रमेश बाबू मैं दूसरों से कुछ अलग करना चाहता था इसलिए मैंने 2011 में एक रोल्स रॉइस खरीदी रोल्स रॉइस को भी वो पर डे 50,000 रेंट पर देते हैं आप सोच रहे होंगे कि इतनी लक्शिरी कार्स के मालिक आज भी हैर कट करते हैं एक्चली उनका मानना है यही उनका मेंन बिजनस है और यह बिजनस वो नहीं छोड़ सकते आज वो एक सक्सेस्फुल कार रेंटल बिजनस रन कर रहे हैं यह उनके विजन और जीतोड महनत का नतीजा है और ऐसे जुनुनी आपको जिर्व इंडिया में ही मिलेंगे बास कार्स के लिए पैशिनेट रमेज जी अपनी कार्स की फ्लीट में एक द्रीम कार और एड़ करना चाहते है मेरी अगली द्रीम कार है स्ट्रेच लीमोजीम जिसकी कीमत है करीब आट करोड एक आम जिन्दगी को शान भरी लाइफ में ट्रांस्फॉर्म करने का हुना और 21 सालों की कड़ी महनत के बाद जिन्दगी के इस मकाम तक पहुँचना वाकि रमेज जी यंग जन्रेशन के लिए एक इंस्पिरेशन है और वो एक चीज कहते हैं कि determination और hard work ही life की वो कंगी और कैची है जिसे आप अपने success की styling कर सकते हैं